मद्यप्रिदेश के खंडवा की एक इस्थानी अदालत में आरोपी को इस शर्थ पर जमानत दी कीवर प्रत्यक रहिवार को इस्थानी CMHO आफिस अस्पताल जाकर श्रमदान करन देगा अदालत ने यह अनोखा फैसला दो पक्षो के आपसी विवबाद में धारा 307 के एक आरोपी मुहमद अलीम पिताहनी के केस में सुनाया मुहमद अलीम 18 साल के हैं और खंडवा के खंडवा के गासपुरा ख्षेतर के निवासी हैं अलीम ने भी अदालत के इस आदेश का पालंग करते हुए रहीवार को सिये में चो आफिस और अस्पताल पहुच कर श्रमदान किया खंडवा की एक अदालत ने अनोखा फैसला सुनाते हुए एक आरोपी को इस शर्त पर जमानत दी है कि वह प्रत्यक रहीवार को इस्थानी सिये में चो आफिस अस्पताल जाकर श्रमदाल करेगा जमानत आदेश का पालन करते वे दारा 307 के आरोपी मौमद अलीम पिता हनीव उम्र 18 वर्ष ने रहीवार सुबह अस्पताल परिसर में श्रमदान कर परिसर की साफ सफाई कर जाड़ू लगाई साथी अपील भी की कि कोई भी वेक्ती किसी विवाद में न पड़े आरोपी अलीम वकील बताते हैं कि 24 दिसंबर को रात को त्वालिक थानाक्षेत्र के कंजर मौले में एक विवाद हो गया था जिसमें चार लोगों के खिलाब मुकदमा कायम हुआ चारों को जेल भेज द रखी COVID-19 को देखते हुए प्रत्यक रहिवार को इस्थानी CMH ओ आफिस जाएगा और श्रमदान करेगा गोरतलबी के आरोपी को नियाले ने 11 जन्वरी को इसी शर्त पर जमानत दी थी कि वह प्रत्यक रहिवार को CMH ओ आफिस जाकर श्रमदान करेगा जानकारी के अनुसार कोत्वालिक शेत्र के कंजर मोहले का है 24 दिसंबर की रात हुए एक विवाद में अलिम और उसके साथियों के खिलाब पुलिस ने धारा 307 के तरहत प्रक्रन दरजकर जेल भेज दिया था अलिम वो उसके साथ 15 दिन से जेल में थे टेम भारती नहीं हुए और आज में यहाए ना सम्दान करने आया था हमारे मुहले में चलते चोटी सी बात पर विवाद हो गया था उसके चलते मैं के जेल बेज दिया गया था उसके वह से मुझे कोड ने इस बात पर जमानत दी कि मुझे यहां आकर सम्दान करना और लोगो क्या बुलना चाहिए बसकी सबस्वाच्चिता अभियान को और आग्ये बढ़ा है और सुच्चिता की यह मिसाल आता करें किसी भी बाद में वो निया हो कि अधाना सेटी कोटवाली के कंजर मोला था वहां पर दो पक्षों के भी जवाद हुआ था जिसमें चाह लोगों खिला मुकदमा कायम हुआ था उन चाह लोगों को पुलीस में गिरफतर कर न्यालेम प्रस्तूत किया और नहां से उनको जेल बेज दिया था उसी में से कार कि अधाना के साथ एक सर्थ सच्छता को लेकर लगाई थी वह सब्सक्राइब के आरोपी कोविद 19 को देखते वे प्रक्तिक रविवार थी आपिस घंवा में जावेगा और वहां पर स्रम्दान करेगा संदान में जो भी वो कारे बताएंगे वो कारे वो करेगा सक्राइब चरा कर अपलेश चानल एव